Hello guys, welcome back to my channel cricket bio. तो आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है how to focus on a ball in tennis cricket. कि जब हम बैटिंग करते हैं तब हमारे पास सिर्फ तीन से चार सेकंड का रिएक्शन टाइम रहता है। उस उतने कम सेकंड्स में हमको बॉल को जज भी करना है, हमें शॉट सिलेक्शन भी करना है और फिर उस बॉल को हिट भी करना है। तो बहुत सारी चीज़ें रहती है हमें उन कम उस कम सेकंड्स में हमें करना रहता है। तो आपको अपने माइंड को कुछ इस तरीके से ट्रेन करना है कि आपका फोकस बॉल पे से हटे ही ना। तो सबसे पहले आपको अपने आप को रिलैक्स रखना है और ball pe focus बनाए रखो। पर जितना ये सुनने में आसान लगता है उतना है नहीं। तो इस वीडियो में आपको आप लोगों के साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूंगा, कुछ ऐसे ड्रिल शेयर करूंगा जिससे आपकी batting skills काफ़ी हद तक इंप्रूव होगी। तो चलिए फिर बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली टिप में मैं आप लोगों के साथ एक ड्रिल शेयर करूंगा। इस ड्रिल को करने के लिए आपको आंख बंद करके बैटिंग करनी है। अब आप सोच रहे होंगे यार ये तो कुछ भी बोलते रहता है वीडियो में, सच में पागल है ये, पर ये ड्रिल इतनी इंपॉर्टेंट है। अब मैं जो बोलने वाला हूँ उसको ध्यान से सुनना। आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले पहले अपना पूरा प्रॉपर स्टांस ले लेना है। ये मैंने अपना पूरा पहले प्रॉपर स्टांस ले लिया। अब आपका पार्टनर आपको ओवर आर्म बॉल डालेगा। आपकी आंखें, आपको आंखें अपनी बंद कर लेनी है। अब वो बॉल डालने से पहले आपको यस बोलेगा। आपकी आंखें अभी भी बंद है, उसके यस बोलने के बाद आपको अपनी आंखें खोलनी है। तो इसमें होगा क्या, जैसे ही आप अपनी आंखें खोलोगे तब आपके पास रिएक्शन टाइम आपके पास बहुत कम होगा। आपकी बॉल बॉलर के हाथ से निकल चुकी है, तो आपको उस बॉल को जज भी करना है, उसका शॉट सिलेक्शन भी करना है और फिर उसको हिट भी करना है। तो अगर आप इसको कंफ्यूज हो रहे हो आपको ये ड्रिल कैसे करनी है, तो मैं एक बार एक बार आपको ये करके दिखा देता हूँ। तो ये ड्रिल करने से आपका ब्रेन काफ़ी अच्छे से ट्रेन हो जाएगा, क्योंकि जब आपकी आंखें बंद रहेगी बैटिंग करते टाइम तब आपके मन में यही चल रहा होगा कि जैसे मेरी आंखें खुलेगी मुझे फोकस बॉल पे रखना है। तो इस ड्रिल से आपका फोकस ऑटोमेटिकली इंप्रूव होना स्टार्ट होएगा। तो इस ड्रिल को प्रैक्टिस सेशन में, अपने प्रैक्टिस सेशन में जरूर इंक्लूड कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए इससे आपको कितना फ़ायदा मिला। तो सेकंड टिप है हमारी वॉच द रिलीज पॉइंट. अब काफ़ी batsman का मुझे इंस्टा पे मैसेज आता है, वो बोलते हैं कि जब बॉल बॉलर के हाथ से डिलीवर होती है, बॉल डिलीवर करते वक्त जस्ट जिसे हम रिलीज पॉइंट भी कहते हैं, तब उनका फोकस उनके हाथ पे नहीं रहता। तो फोकस बनाने के लिए क्या करें? अगर आपकी भी ये सेम प्रॉब्लम है तो मैं आज के इस वीडियो में एक आपके लोगों के साथ एक ड्रिल शेयर करूंगा। इस ड्रिल से आपकी फोकस काफ़ी हद तक इंप्रूव होगी। तो इस ड्रिल को करने के लिए आपको एक अपना पार्टनर चाहिए जो आपको ओवर आर्म बॉल डाल सके। तो चलिए मैं आपको ये ड्रिल एक बार करके दिखा देता हूँ। तो इस ड्रिल में आपका पार्टनर आपको ओवर आर्म बॉल फेंकेगा और वो डिफरेंट डिफरेंट ग्रिप यूज़ करेगा। जैसे कि वो कभी एक फिंगर यूज़ करेगा बॉल फेंकने के लिए, कभी दो यू, दो फिंगर यूज़ करेगा, कभी तीन फिंगर यूज़ करेगा। तो वो अलग-अलग तरीके से आपको बॉल फेंकेगा और जैसे नॉर्मल प्लेयर हाथ घुमा के बॉल फेंकता है बिल्कुल वैसे ही फेंकेगा, पर आपके पार्टनर जब रिलीज पॉइंट तक वो आएगा तब उसका हाथ रुक जाएगा, मतलब बॉल फेंकने से पहले उसका हाथ रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब मुझे ये करना है कि मुझे जज करना है कि वो को कितनी फिंगर यूज़ कर रहा है। क्या वो एक फिंगर यूज़ कर रहा है, क्या वो दो फिंगर यूज़ कर रहा है, क्या वो तीन फिंगर यूज़ कर रहा है बॉल फेंकने के लिए। तो एक बार मैंने जज कर लिया कि वो कितनी फिंगर यूज़ कर रहा है, तो मैं मुझे मेरे पार्टनर को बोल के बताना है कि वो कितनी फिंगर यूज़ कर रहा है। तो अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं इस ड्रिल को लेकर तो मैं आपको एक बार ये ड्रिल करके दिखा देता हूँ। तो इस ड्रिल को करने के बाद आपका फोकस काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगा। बॉलर का बॉलिंग एक्शन कितना भी मुश्किल क्यों ना हो, आपको बॉल पे फोकस बनाए रखने के लिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इससे आप आसानी से बॉल पे फोकस बनाए रखोगे, क्योंकि आपने इस ड्रिल से अपने माइंड को इतना अच्छे से ट्रेन कर लिया है कि आपको बॉल के अलावा कुछ और दिखेगा ही नहीं। तो इस ड्रिल को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए इससे आपको कितना फ़ायदा मिला। तो थर्ड टिप है हमारी कॉन्सेंट्रेशन। तो जितना अच्छा आपका कॉन्सेंट्रेशन पावर रहेगा उतना अच्छा आप बॉल पे फोकस करोगे। तो अक्सर batsman गलती क्या करते हैं, अक्सर batsman गलती ये करते हैं कि वो बॉल को एंड तक नहीं देखते। जैसे ही बॉल उनके बॉडी के क्लोज आती है वो बैट को देखना स्टार्ट कर देते हैं। बैट को देखने से उनका बॉल पे फोकस नहीं रहता। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, इससे आपका बॉल पे फोकस नहीं रहेगा। तो देखो, बॉल पे फोकस बनाए रखना इतना आसान नहीं है, उसके लिए आपको काफ़ी सारी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। पर प्रैक्टिस करें कैसे? काफ़ी batsman को नहीं पता कि बॉल पे फोकस बनाने के बनाए रखने के लिए हमें प्रैक्टिस करनी कैसे, कौन सी ड्रिल यूज़ करनी है। तो इस वीडियो में मैंने कुछ ड्रिल्स बताई है, उस ड्रिल से आप प्रैक्टिस कीजिए, आपकी फोकस काफ़ी हद तक इंप्रूव होगी। तो आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। इस वीडियो के रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हो, वहाँ पे मैं आपको रिवर्ट करके आपकी हेल्प करूंगा। और मुझे कमेंट करके ये भी बताओ कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। और इस वीडियो में से आपको जो ड्रिल पसंद आई उसका स्क्रीनशॉट लेके आप अपने Instagram पे पोस्ट कीजिए, स्टोरी पोस्ट कीजिए और उसे हमें टैग ज़रूर करना, तो उन सारी स्टोरीज़ को हम हमारे Instagram हैंडल पे रीपोस्ट करेंगे। तो thank you for watching my video.